काल ने भगवान से कैसे लिये थे वचन हजूर पिता जी ने भी बताया इस बारे में इस रहसे के बारे में सद्गूर जी की प्यारी सासंगा जी आज आपको एक ऐसे रहसे के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं जो काल ने भगवान से इस दर्दी पर जितनी भी रूहें हैं उनके लिए क्या वचन लिए दे और सारी रूहों को अपने बस में करने के लिए परमात्मा इस वर्से कैसे जो है वचन लिए दे उसके बारे में इस वीडियो के बारे में हम पूरी जानकारी आपको देने वाले मैं आप सभी से विंद्थी करना चाहता हूँ कि इस वीडियो को like कर दे और इस चैनल को subscribe नहीं क्या है तो इस चैनल को subscribe भी कर ले! क्योंकि इस चैनल पर हम हजुर पिता जी की परती आपका motivate मन होता रहे इस वज़े से इस चैनल पर हम वीडियों डालते रहते हैं धन धन सद्दुरु तिरयासरा सद्दुरु जी की प्यारी सासंगत जी मां भारत में एक इस लोग आता है जानामी धरम ने चैमे परवरत्ती जानामी धरम ने चैमे तो जानता हूं लेकिन उसमें मेरी कोई दिल्चस्पी नहीं है कोई रूची नहीं है और आगे क्या लिखा हुआ है कि जाना में धर्म ना चैमें निव्रतियां कि मैं अधर्म को भी जानता हूं लेकिन उसको मैं छोड़ नहीं पाता हूं और केनेपी देवेन हर्दयन इस्ति यतान योक्तोसमी तथा करोमी यानि कि जो जैसा वो मुझे बोलता है मैं वैसा करता चला जाता हूं कि इस तरीके से हजूर पिदाजी के बारे में बिल्कुल सेम टू सेम यही बाते लिखी वी आते हैं कि हजूर पिदाजी जब सत्संग में बताते हैं कि काम, कुरोध, मो, लोब, एंकार, मन और मया ये काल के गुलाम हैं जो इनसानी रूप, इनसानी चोले को जो है अपने वस्मे करके रहते हैं लेकिन जब इस चीज से इनसान इनके काबू में नहीं होता तो ये इसके गुलाम भी हो गवार चलते हैं हजूर पिता जी ने बहुत बार सत्संग में बताया भी है और गरंथ में लिखा हुआ भी है कि काल ने कहीं सो करोड साल तक भगवान की तपश्या की थी और भगवान ने उसे खुस होकर वचन मांगने के लिए कहा था तो काल ने भगवान से जो वचन मांगे थे कि मुझे और कुछ नी चाहिए मुझे तीन वचन चाहिए सबसे पहला तो ये कि जो ये रूहे हैं जनम मरन का जो चक्कर आप करते हो ये मुझे सोब दो और दूसरी बात दूसरा जो वचन था कि मैं उनको जिस योनी में डालू वे उसी में खुस रहे हैं यानि कि किसी जानवर की योनी में डाल ला हैं हादी की में डाल ला हैं साप की में डाल ला हैं तो वे उसी में खुस रहे हैं उसी योनी से उसको मुबब दो क्योंकि आप देखते हैं और तीसरा जो वचन था कि आप इस धर्ती से जब उनको छुटकारा दिलाओगे तो उनने कोई चमतकार दिखा कर या कोई अपना रूप दिखा कर जो है आप उनको इस रूप से चुटकारा मोक्स यानि जिसको मोक्स बोलते हैं नहीं चुटकारा नहीं दिलाओगे क्योंकि अगर आप अपना कोई रूप दिखा दोगे तो मैं खुद ही आपका गुलाम हूँ यानि कि भगवान का तो इश्वर है काल भी इश्वर को मानता है लेकिन जो रूहें हैं जो 84 लाख योनिया हैं उनका भगवान अपने आपको मानता है लेकिन सासंगत जी परमादम परमादमा ने जो है इसवर ने काल को ये तीन वचन दिये दे कि अगर हम इस दर्थी पर अवतारी रूप में आएंगे तो उन्हें समझा भुजा कर ही लेकर जाएंगे ना कोई चमतकार या कोई करिस्मा दिखा कर लेकर जाएंगे बलकि उसी रूप में जो है जाएंगे और उन्हें समझा भुजा करी उससे मुक्ति दिलाने की कोशिश करेंगे तो इस तरीके से जो है परमादमा से जो है काल ने वचन लिये थे और इस रहसे के बारे में हजुर पिदा जी के जो गरंध है करिश्मे है उनके बारे में भी लिखा हुआ है तो दुर्यो धन ने भ धर्म के विरूद है ठीक है इस तरीके से बहुत इंसान क्या हम भी अपने लाइफ में कोई काम देख लो कि हम किसी से ठगी कर रहे हैं बेमानी कर रहे हैं किसी से जुड़ बोल रहे हैं तो वही दुर्यो धन सिंड्रोम उश्वक्त हमारे अंदर रहता है हमें मालूम रहता कि इसको करना गलत है लेकिन उसका जो क्रेडिट है हम उस परमानमा को सौप देते हैं कि जो हमारी धर्दे में दुर्यो धन भी यही बोलता है कि मैं धर्म को छोड़ नहीं सकता क्योंकि जब एक भगवान की मर्जी के बिना पत्ता तक नहीं हिल सकता तो मैं कौन होता हूँ वो इस वर को बना देता है कि इस वर की मर्जी से ही मैं गलत कारिया कर रहा हूँ जबकि आप जानते हो आपको भी आपने भी अपने लाइफ में महसूस किया होगी कि अगर आप कोई गलत कारिये करते हैं तो आपको ऐसास होता है कि एक आवाज आपके अंदर से आ देगी यह गलत है लेकिन हम फिर भी यह सोचते कि कि किसी को कुछ ने पता चलेगा कि कर लेते हैं तो अधर्म हो जाता है एक तरीके तो जैसे आप देखते हैं कि कोई ठगी ब कोई नहीं देख रहा है लेकिन कहीं नगा आपने केसिस ऐसे देखे होंगे कि उनका हस्र बहुत बुरा होता है पुलिस थाना कचैरी हो जाते इस तरीके से उनको उनका भुकता करना जानते हैं तो इस तरीके से दुर्योधन जो सिंड्रोम जब तक सरीर के अंदर रहेगा कि तो आप अपना जो करते हो उसका भागिदारी आप भगवान को सोबते रहे होगे यह बोलोगे कि मैं अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर रहा हूँ जब भगवान की मर्जी से एक पत्ता तक नेलता तो यह सबसे बड़ी बात होते हैं कि जो इनसान का जो मन, माया, मो, वचन लिये हुए हैं, कि ये मेरे गुलाम है, ये काल के गुलाम है, जो इनसान के उपर जब हावी हो जाते हैं, अगर आप इनको अपने उपर हावी कर लेते हैं, तो आप बुरे कामों में फचते चले जाते हैं, और जब इनको अपने उपर आप हावी नहीं होते हैं, तो आ यह चाहते हैं कि हम किसी नई जगा पर जाएंगे तो हमारा मन ठंडा हो जाएगा लेकिन हम वहाँ पर जाते हैं तो हमारा मन और भी जगा गुमने को करता है तो इस तरीके से अगर हम मन को हवा देते हैं तो मन और भी ज़्यादा हवावी होता चले जाता है और अगर हम मन को ह होते हो समाप तोती चली जाती है और उसी तरीके से जैसे आप उधरन के तोर पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसे इनसान दोलत कमाता है आज एक हजार कमा रहा है तो उसकी जो है इच्छा सक्ति और भी ज़्यादा बढ़ जाती है वो सोचेगा कि आज मैंने 1000 कमाएं कल 1500 कमाओंगा फिर दस 1000 कमाओंगा यानि कि उसी तरीके से इंसान की जो है इच्छा सक्ति बढ़ती चली जाती है किसी भी चीज को complete कर लेते हो तो आपका automatically मन जो करता है वो दूसरा lesson complete करने को करता है इस तरीके से अगर आप रेगुलर बेस पर अपना continuously अपना बेस बना लेते हैं तो आप उस निरंतर परियास से आगे बढ़ते चले जाते हैं और अगर आप किताब को दूर रखते हैं तो आप उनसे एक दिन दूर रखोगे फिर दो दिन दूर रहने का मन करेगा फिर चार दिन रहने का उस किताब से दूर रहने का मन करेगा तो इस तरीके से जिस भी चीज़ को हम अपना मन जिस के लिए अट्रेक्टिव करते हैं उस तरीके से इनसान का मन जो है कारिया करने लगता है जैसे इनसान बोलता कि कल जिम जाओंगा कल कल भी जिम नहीं गया फिर अगल जाओंगा चलो एक दिन और से और यूँ ही कर करके सालों निकल जाते हैं लेकिन उसके जिम का टाइम नहीं तो इस तरीके से मन को आप अमने कंट्रोल में कर सकते हैं और जो हजूर यही बात जो दुर्यधन ने बोली है जानामी धरम ना चैमें परवरत्ती यानि कि मैं धरम को जानता हूं लेकिन उसमें परवरत्ती नहीं इसके लिए उधारन के तोर पे मैं आपको बताता हूं कि मांगती है तो आपके दिल में अचानक से एक सवाल जरूर उठता है कि इनका धंदा है यह इनका बिजनिस है यानि कि आप जानते हैं कि जानामी धरम यानि कि धरम जानते हैं कि उसकी सायता करना आपका धरम है लेकिन आपके दिल से आपके जो मन आपके उपर हावी है वह को जवाब देगा कि नहीं यह गलत है इस चीज का गलत फायदा उठाएंगे जब कि ही हो सकता है कि वह बिचारा किसी मजबूरी में कि उसके उपर कितनी बड़ी परिसानिय जिस वज़े को जानता हूं लेकिन उसमें मेरी कोई रूची नहीं है आपको उसके बारे में मालूम है कि यह विचारा किसी हैल्प किसी मजबूरी मांग रहा है लेकिन आप बोलते हैं कि हमें इसको पैसा देने में इसकी कैस्सायता करने में कोई रूची नहीं है जैसे यह खुद करेगा वैसे इसकी मर्जी भगवान जाने, इसका काम जाने, और उसी तरीके से जो आगे बात कहिए कि अधरम को भी जानता हूँ, लेकिन मैं उसको छोड़ने ही पाता हूँ, जैसे कि आप गुठ का खा रहे हैं, सराब पी रहे हैं, कुछ किसी की बुराई कर रहे हैं, तो आप क्या आने लगता है, आपको पता है कि किसी की बुराई करना अधरम है, लेकिन फिर भी आप उसको छोड़ नहीं पाते हैं, बिल्कुल दुर्योधन ने जो बात कहिए, बिल्कुल हमारे जीवन से रिलेटिव होकर आती है, हमारे अंदर जब तक दुर्योधन सिंड्रोम रहेगा दुर्योधन की तरह हम सोच रखेंगे, तो हम गलत कार्यों का अंजाम देंगे कि दुर्योधन ने भी पूरी अपनी सेना का नास करवा दे था, पूरी सेना मरवा दी थी, मा भारत का जो असली जिम्मेदार था, वो दुर्योधनी था, दुर्योधन की वज़े से ही उसके पिता ने राज मुकुट अपने दुर्योधन को देने के लिए ही जो है पांडवों को बोलते था कि हम आपको एक गाउं भी नहीं देंगे क्योंकि भगवान सिरी किरसन स्वयम ये बात बोले थे कि माहा भारत का यूद होने से बच जाएगा अगर आप पांच गाउं दे दे बिल्कुल दुर्योधन ने वहीं कहा था कि पांच पांडव तो दूर की पांच गाउं तो दूर की बात मैं पांडवों को एक सुई की नोक की बराबर भी जगह नहीं दे सकता तो यही कारण था कि उसका मन उसके ओपर हावी था और जो यह बोलता है कि केनेपी देवेन हर हर्दे स्थितिन यानि कि मेरे हर्दे में कोई देवता इस्थित है यानि कि उसका ग्रेडिट भी उसने भगवान को देदी था कि मैं अपनी मर्जी से नहीं कर रहा हूं यह जो मैं गाउं नहीं दे रहा हूं यह मैं अपनी मर्जी से कार्य कर रहा हूं क्योंकि भगवान की मरजी के बिना एक पत्ता तक नहीं हिलता तो मैं कौन होता हूँ यह सब निरने लेने वाला यानि कि जैसे वो मुझे बोलेगा मैं तो ऐसा ही करूँगा यान कि अद्धरम जो कर रहा है उसका ग्रेडिट डालना है भगवान पर परमात्मा पर तो सासंगा जी इसी के सासा जै में जो इनसान की योनी है उसको खुद मुक्तियारी दिये उस चीज को भूलकर वो यह बोल देता था कि भगवान की मर्जी से ही सब कारिये हो रहा है इस तरीके से दुर्योधन के दुआरा अपनी गलत फहमी को जो है दूर करना था जिस वजह से अगर वो इस पर विशार क यंकार है इनसे अजाद होने के लिए कभी आपको इनके बस में नहीं आना है और जब आप इन से दूर्क और काल ने भी इस्वर से जो वच्छन लिये थे कि आप इस धृति पर अगर कभी ऑउतार आवतार के रूप में जनम लोगे आप एक आवतारी रूप सक्तिया में ज क्योंकि समुंदर का एक बूंद भी ह्टू होता है उसी तरीके से भगवान इस्वर का एक अंस भी भगवान का रूप ही होता है हमारे सद्गुर कोई आम इनसान नहीं है वे अवतारी रूप सकते हैं जिन्होंने इतने करोड़ों लोगों को जीवन में खुशाल किया है जो स चाहे तो चमतकार भी दिखा सकते हैं लेकिन काल ने इस वर से वचन लिये हुए हैं कि आप जिसको भी इस दर्दी पर बेचोगे ना तो कोई वो चमतकार दिखाए ना कोई ऐसी सकती दिखाए जिस सभी रूप मोहित हो जाए हजूर पिता जी चाहे तो जिस तरीके से बग रहे क्योंकि काल ने परमात्मा से वचन लिये हुए हैं कुछ लोग आपके आसपास भी यही बात बोलते होंगे कि जब तुम अपने सद्गुर को भगवान का रूप मानते हो इस वर का रूप मानते हो तो तुमारे सद्गुर जी कोई बड़ा चमतकार क्यों नहीं दिखा तो उसका जवाब मी मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को देना चाहता हूं अगर कोई आप इस तरीके से बोले तो आप उसको एक्जामपल के तोर पर भगवान श्री राम जी का उधरन दे सकते हैं भगवान श्री राम जी भी आप जान दें कि रामायन में बिल्कु पूरी महाबारत को समाप्त कर सकते थे लेकिन उन्हें पूरी दुनिया को गीता के माध्यम से ग्यान देना था और पूरी दुनिया को इस बात का एसास दिलाना था कि किस तरीके से कैसे एक अवतारी रूप सकते हैं भी बिना युद करें बिना किसी अपने नियम को जो धर्म की विजय करवा सकते हैं। उस तरह के से हजूर पिडा जी भी पूरी दुनिया को एक दिन इस बात का हैसाद दिलाएंगे कि धर्म की विजय भले इह धर्म ठोड़ा परेशान हो सकते हैं लेकिन दरम कभी भी हार नहीं सकता लेट विजय जरूर होगी लेकिन विजय होगी तो इस तरीके से आप उधरान दे सकते हैं कि भगवान श्री राम चंदर जी भी जानते तेखी भई आज सीता मैया का हरन होने वाला है और वे सीता माता जी के लिए वहीं पर रह सकते थे ले लेकिन उन्होंने रामायन के किरदार में रहकर सभी को इस बात का एहसास दिलवाया कि किस तरीके से एक इनसानी रूप में कितने दुखों का सामना करना पड़ता है और कैसे कैसे उन चुनोतियों को सुविकार करते हुए जीवन में परिसानी के रूप में आती है उन परि दिनिया का जो बेस है वो बना रहे उस तरीके से जो है काल के लिए ये एक चुनोती है जिस वज़े से हजूर पिता जी कोई चमतकार नहीं दिखा रहे जिस वज़े से जो है पूरी सासंगत के लिए ये एक बहुत बड़ा खुसी का उसर भी मान सकते हो अगर आप में तो सासंगत जी अगर आप भी मानते हैं कि हमारे सद्गूर अवतारी रूप सकते हैं क्योंकि हजूर पिता जी कोई चमतकार या कोई बड़ा करिस्मा इस वज़े से नहीं करते कि काल ने जो है परमादमा से ये वशन लिए हुए है तो आप सभी ने जो भी आप से इस तरह है कि बाते बोलता है हजूर पिताजी के बारे में तो भगवान श्री किर्शन और भगवान श्री राम का उधरन आप दे सकते हैं क्योंकि दुर्योधन के जब तक दुर्योधन का सिंड्रोम सभी के अंदर रहता है तो वह अपना जो धरम का कारिय से दूर रहते हैं और हैं अपना सारे अधरमों के कारिय का क्रेडिट भगवान को दे देता है कि मेरे दिल में कोई भगवान कोई देवता इस्तित है जो मुझसे जैसा करवाता है मैं इसा करता हूं पूरी महाबारत में दुर्योधन से बिल्कूल भार रहना है और अपने अंदर की जो हर्दे के आवाजास जबकी वो अपने मन की वजह से गलत कारियों को अंजाम देता था और बोल देता था जिए भई États के अंसार की दिल के अंदर जो बगवान वास करते में उसके कहने के अंसार चलता हूँ जबकि उसके उपर हूँ यहावी है वो मन है और लेकिन वो क्रेडिट दे रहा है भगवान को अगर भगवान की जो अंतरा आत्मा की आवाज आते उसकी आवाज सुने तो वो कभी अधर्म नहीं करेगा ऐसे इंसान अपने जीवन में जब तक अपने मन की आवाज सुनेगा तो अधर्म की ओर बढ़ेगा और जब अपने मन से दूर होकर प्रमात्मा की अपने आत्मा की आवाज सुनेगा तो वैग गलत कारिये करने से बच जाता है तो सासंग जी इस तरह की जो वीडियो है हम हजूर पिताजी के परती आप सभी को मोटिवेट करेंगी जो गीत को कोई भी बात गलत लगी हो तो उसके लिए दिल से सोरी चाहूंगा और वीडियो के लाश्ट तक बनने के लिए प्रेम पूरवक बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूले वीडियो जो चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको ऐ लिक का रूपया उतारी रूप सकते हैं तो आप सभी ने वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करने लिए और जदद से जदद सासंगत को इस वीडियो के बारे में शेयर भी कर देना ताकि दुर्योद्धन के सुन्ड्रोम से बाहर रहकर हम अच्छे कार दो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में अगली वीडियो बहुती जल्द लाएंगे महाबारत के इस लोग से लेकर आएंगे गीता के इस लोग से हजूर पिता जी के लिए आप सभी के लिए वीडियो लाइक कर देना ताकि हम अगली वीडियो जल्दी से जल्दी आपको झाल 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 झाल